सो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका sangeet shiksha in hindi पे। That's me Shivam Kumar, welcome you on my channel. तो जी नमस्कार, मैं हूं शिवम कुमार और आप सभी का स्वागत है sangeet shiksha in hindi चैनल पर। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है कि गायकी के लिए कैसा हारमोनियम लें। तो जैसे कि आप लोग कहते हैं कि मुझे बेसिक हारमोनियम चाहिए या मैं संगीत की शुरुआत कर रहा हूँ, मैं कौन सा हारमोनियम लूँ, कैसा लूँ, मेरी आवाज़ ऐसी है। तो सबसे पहली चीज़, हारमोनियम लेते समय सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो दो कैटेगरी है। पहला पॉइंट तो ये है कि हारमोनियम बेसिक नहीं होता। पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, बेसिक आपकी नॉलेज होती है। हारमोनियम में ऐसा बेसिक नाम का कोई भी शब्द नहीं होता कि बेसिक होता है। हारमोनियम में वेरिएंट होते हैं, यानी फीचर्स होते हैं। तो जैसे कि आपके सामने ये दो हारमोनियम रखे हैं, ये है कोलकाता स्टाइल हारमोनियम। इसमें एक हारमोनियम जो है वो 2 लाइन का, एक है 3 लाइन स्केल चेंजर। तो कहने का मतलब ये सिर्फ वेरिएंट का फर्क है, यानी फीचर्स का फर्क है। 7 बेलो ये, 7 बेलो ये। जो आपकी अगर भाषा में हम बोले कि बेसिक हारमोनियम, जो आप लोग कहते हैं कि बेसिक हारमोनियम, वैसे तो हारमोनियम बेसिक नहीं होता, पर उसके फीचर्स पे डिपेंड करता है। जैसे कि आप डबल बेलो का लेते हैं, डबल बेलो 2 लाइन बास मेल, उसमें भी 2 लाइन है, इसमें भी 2 लाइन है। अब इसमें 2 लाइन में और उसमें जो बेसिक हारमोनियम जिसे आप लोग कहते हैं देसी हारमोनियम, हम उसे देसी हारमोनियम कहेंगे, जो अमृतसरी स्टाइल होते हैं, उसमें क्या होता है कि जो रीड होती है वो आपकी इंडियन रीड होती है, जिसे हम कह सकते हैं देसी रीड आपकी भाषा में अगर बोलें, आम भाषा में अगर बोलें तो उसमें क्या है। अब इसमें जो 2 लाइन है, इसमें खड़ी कंघी है, इसमें palitana रीड है, शागवान वुड है, 3.5 सप्तक है, कहीं कहीं 3 सप्तक का भी हारमोनियम होता है, फिर 3.5 होता है, कपलर आता है। तो ये सारे वेरिएशंस हैं हारमोनियम के, फीचर्स हैं अलग अलग। जैसे ये स्केल चेंजर है, 9 स्केल चेंजर है, 3 सेट। अब इसके साथ साथ फिर 3 सेट के साथ 11 स्केल चेंजर भी हो सकता है, 4 सेट के साथ 11 स्केल चेंजर हो सकता है। थोड़ा सा साउंड में फर्क आ सकता है। दूसरा पॉइंट ये है कि हारमोनियम लेते समय कैसे सिलेक्ट करना है कि कौन सा हारमोनियम परफेक्ट है आपके लिए। तो बेसिक सबसे चीज इंपॉर्टेंट ये है कि जब आप हारमोनियम लें तो दो चीजें आप देखें। एक तो ट्यूनिंग, ट्यूनिंग सबसे अच्छी होनी चाहिए, यानी कि स्टैंडर्ड ट्यूनिंग, जिसको A440 pitch हम कहते हैं, और या आप किसी ऐप के थ्रू चेक कर सकते हैं, बहुत से ऐप होते हैं ऑनलाइन, प्ले स्टोर पर मिल जाते हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि अब आपका वोकल पे डिपेंड करते हैं। जैसे कि अगर मेल वॉइस है तो आप बास मेल ट्यूनिंग का हारमोनियम लें, 2 लाइन से स्टार्ट होता है हारमोनियम, फिर 3 लाइन में बास मेल फीमेल आता है। अब जैसे किसी बच्चे के लिए लेना है तो ऑब्वियसली आप शार्प हारमोनियम लें, जिसे हम मेल मेल कहते हैं, यानी कि जो 2 सेट है वो मेल मेल पर ट्यून्ड है। अगर आप मैच्योर है, 18+ है, मेल है, तो आप मेल वॉइस के लिए बास मेल सबसे सूटेबल होता है फॉर वोकल। साथ ही साथ आप किसी फीमेल के लिए लेना है तो आप मेल मेल ले सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके बच्चे के लिए भी वर्क करेगा, कोई चाइल्ड है या कोई फीमेल स्टूडेंट है या आप भी गाना चाहते हैं तो वो परफेक्ट है। फिर अगर सिर्फ स्पेशली फीमेल के लिए लेना है तो फीमेल हारमोनियम, ये फीमेल ट्यूनिंग का होता है, मेल फीमेल कह सकते हैं या बास मेल फीमेल 3 सेट में कर सकते हैं। और तीसरा पॉइंट ये है कि जितना आपकी जेब अलाउ करे, यानी कि मतलब आपका बजट। अब ज़रूरी नहीं है कि आपका बजट 10,000 से 12,000 के बीच में है तो आप अमृतसरी के लिए 2 लाइन के लिए जाइए, बास मेल में विद कपलर जाइए, बेस्ट है मेरी समझ से।
मोटिव आपकी लर्निंग के ऊपर डिपेंड करता है, आपके वोकल एक्सरसाइजेस पे डिपेंड करता है, आपके फिंगरिंग एक्सरसाइज पे डिपेंड करता है। हारमोनियम वही है। आप जैसे हमसे लेते हैं तो आप अमृतसरी लेंगे तो भी आपको स्मूथ कीज मिलेंगी, लूज रहेगी की, टाइट नहीं रहेगी जैसे और देसी हारमोनियम में होता है। बाकी कुछ देसी हारमोनियम में जो बिल्कुल कह सकते हैं कि बेसिक हारमोनियम या कह सकते हैं कि लो बजट हारमोनियम कहना सही है, जो बिगिनर्स के लिए, जो बिगिनिंग यूज़ करते हैं या छोटे छोटे कीज़ वाले होते हैं, वो थोड़े से टाइट होते हैं कीज़, जो छोटी छोटी कीज़ बनी होती है बच्चों के लिए होते हैं स्पेशली। पर ऐसा कुछ नहीं है जो आपकी मानसिकता, जो आपकी मेंटेलिटी ये कहती है कि बेसिक हारमोनियम चाहिए, बेसिक हारमोनियम चाहिए। बेसिक जैसा कोई हारमोनियम में कैटेगरी नहीं है। बेसिक आपकी नॉलेज है, आप बेसिक लेवल पर है, हारमोनियम नहीं है। हारमोनियम पे आप चाहे आप 7,500 का हारमोनियम हो, चाहे 2 लाइन का हो, चाहे 3 लाइन का हो, बजाने वाला 2 लाइन पर भी वही चीज बजाएगा, बजाने वाला 3 लाइन पर भी वही चीज बजाएगा। 3.5 सप्तक में भी वही चीज बजेगी, 3 सप्तक में भी वही चीज बजेगी, डबल बेलो से बजेगी। डबल बेलो और 7 बेलो सिर्फ सस्टेन पर डिपेंड करता है। 7 बेलो थोड़ा स्मूथ हो जाता है, डबल बेलो थोड़ा टाइट, पर सस्टेन पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आप डबल बेलो लेते तो सस्टेन कम हो जाएगा, नहीं। ये मैंने वीडियो में और भी बोला है। और ऐसी कपलर के साथ भी है, कुछ लोगों को कपलर का भी कंफ्यूजन होता है कि सर कपलर नहीं हारमोनियम में। कपलर सिर्फ एक फंक्शन है, ये अपनी अपनी एक मानसिकता है, एक शौक है कि भाई कपलर वाला चाहिए। ऐसा नहीं कि कपलर उस चीज़ को खूबसूरत कर देगा। हाँ, आप 3 सेट में अगर कपलर लेते हैं जैसे स्केल चेंजर है तो थोड़ा सा चेंज आता है, क्योंकि 3 सेट है, ऊपर से फिर 3 सेट चहकता बहुत अच्छा, साथ ही साथ फिर कपलर बजेगा, एक्स्ट्रा नोट प्ले होगा, तो फिर वो ऑब्वियसली ज़्यादा साउंड बेटर करेगा। पर उसके से ड्रॉबैक्स भी है कि आपका फिर फैन बहुत टाइट चलेगा, जब ज़्यादा की आप प्रेस होंगे ऑब्वियसली एयर पंप ज़्यादा लगेगा। दूसरा पॉइंट ये है कि आप जैसे नॉन कपलर हारमोनियम है या कपलर हारमोनियम, उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता। या जैसे 3 सेट और 2 सेट के साथ कंफ्यूजन है, ऑब्वियसली एक सेट बंद करके ही लोग चलाते हैं, क्योंकि हारमोनियम को प्रेफरेंस जब दी जाती है जब आप सिर्फ सोलो करें हारमोनियम प्लेइंग। अगर आप वोकल के साथ कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आप वोकल को ही प्रेफरेंस देंगे। और मेरी समझ से हारमोनियम बेसिकली वोकल के लिए ही है। अगर आप सोलो करना चाहते हैं that's another point, but आप अगर वोकल को प्रेफरेंस देते हैं तो सबसे अच्छा है कि स्टैंडर्ड ट्यूनिंग, अच्छी ट्यूनिंग के साथ, मेलोडिक टोन के साथ हारमोनियम लें, अच्छी वुड के साथ, अच्छे सस्टेन के साथ, that's enough. ऐसा कोई भी आप उसमें डाउट ना रखें कि बेसिक है या मैं ये लूँ या मैं कपलर वाला लूँ, कपलर नहीं है, नहीं। सिर्फ ये डिपेंड करता है आपकी लर्निंग पर, आपके एक्सरसाइजेस पर, बस। बाकी आपकी इच्छा है और आपका जो बजट अलाउ करे उसके अकॉर्डिंग आप जाएं। कोई यहाँ ऐसा कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है हारमोनियम के बीच में या आपके बीच में कि आप सोचें कि नहीं मुझे यही लेना है, यही मेरे लिए अच्छा होगा, नहीं। बाकी मेन पॉइंट यही है कि आप अगर फीमेल है तो मेल फीमेल में जाएं ट्यूनिंग में, फिर वहाँ बास मेल वर्क नहीं करेगा, specially for females and children. But अगर आप मेल हैं और 18+ हैं तो आप बास मेल में जाएं, तो वो ज़्यादा आपके वोकल को सपोर्ट करेगा, डेप्थ होता है हारमोनियम में, बस। ये चीज़ों का आप ध्यान रखें और ट्यूनिंग का ध्यान रखें, बस। बाकी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं लेने के लिए, संपर्क करने के लिए। The details are given in description, details description में दी हुई, you can WhatsApp me, okay. So for online classes, for musical instrument, you can contact me. So please subscribe it, share it and press the bell icon. Love you, take care.